Hi friends, PK studio Kota में एक बार फिर से आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मेरे पास है निकॉन का Z50 camera. आज हम इसकी फोकस सेटिंग के बारे में बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर आपका कैमरा ऑन कर लेना है। जैसे आप ऑन करेंगे, ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर मेन्यू प्रेस करना है। जैसे आप मेन्यू प्रेस करेंगे, यहाँ पर आपको सीधा सीधा आ जाना है Custom Setting मेन्यू। यहाँ पर आप Custom Setting मेन्यू पे आएंगे। Custom Setting मेन्यू पे आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑटो फोकस, यहाँ पर आपको आ जाना है। अब आपको ऑटो फोकस पे आने के बाद इसके अंदर क्या-क्या सेटिंग रखनी है, पहले मैं इसको रीसेट कर देता हूँ। जो भी इसकी और सेटिंग होगी वह डिफ़ॉल्ट हो जाएगी और इसको चेंज कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पर ऑटो फोकस में आना है। यहाँ पर आपको इसकी क्या सेटिंग रखनी है इसके ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है। जैसे आप राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं ऑटो फोकस के अंदर। तो यहाँ पर आपको simply A F C priority selection यहाँ पर ये मिल जाता है आपको। तो यहाँ पर आप जैसे ही राइट क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाता है फोकस और रिलीज। अगर आप कंटिन्यू फोटोग्राफी करते हैं तो आपको फोकस पे रखना चाहिए, और आप प्रोडक्ट फोटोग्राफी करते हैं या कैंडिडेट फोटोग्राफी करते हैं तो आपको इस पर रखना चाहिए। तो मेरे हिसाब से जो आप कंटिन्यू अगर फोटोग्राफर हैं या बिगनर्स हैं तो आपको इस पे रखना चाहिए। वो चॉइस इज़ योर, आप कोई भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या रखना चाहते हैं। इसके बाद आ जाता है auto area A F face eye detection. यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो ये ऑप्शंस है, यहाँ पर ऑटो एरिया वाला, यहाँ पर इसमें बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब भी आपका कैमरा फोकस करेगा तो आई एंड फेस पे डिटेक्शन करके ही ये आपका जो कैमरा है ये फोकस करेगा। और यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन है ये आपका फेस डिटेक्ट करके ही आपका कैमरा फोकस करेगा। तो यहाँ पर और ये है एनिमल डिटेक्शन ऑन। तो यहाँ पर सबसे बढ़िया है कि आप दोनों चीज़ें रखें, आपको ज़्यादा बेटर रहेगा, face and eye detection on. तो आप इस पर ये सेट करके रखें तो ज़्यादा बेस्ट है। तो इस पर आपका ये जो कैमरा है ऑलरेडी सेट है, तो इस पर ही आप रखें। ये सेटिंग आपको रखनी है जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद अगला जो ऑप्शंस आता है focus point use. Focus point use पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल पॉइंट्स यहाँ पर आपको करके रखना है, कोई इशू नहीं है। यहाँ पर ऑल पॉइंट पर आप काम करें, ज़्यादा बेस्ट है। इसके बाद आता है A F activation on. A F activation on यहाँ पर आपको ए एफ ऑन ही रखना है, ज़्यादा बेस्ट है। इसके बाद आता है फोकस पॉइंट वार्प अराउंड, यहाँ पर आप नो वार्प भी कर सकते हैं और वार्प भी कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। इसके बाद आप जाएंगे, यहाँ पर मैं वार्प कर देता हूँ, ज़्यादा बेस्ट है। इसके बाद आप चलते हैं फोकस पॉइंट ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मैनुअल फोकस मोड ऑन है, इसे ऑन रहने दें। और इसके बाद आता है डायनामिक एरिया एएफ असिस्टेंट, इसे भी आप ऑन रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ये एरिया के हिसाब से काम करेगा और इसे आप फिर इसे ऑफ करके रखें और डायनामिक एरिया असिस्टेंट को ऑन करके रखें, तो ये पूरी डिस्प्ले पे काम करेगा। और चाहे तो आप इसे ऑफ करेंगे और इसे मैनुअल पे करेंगे ये, तो आप जहाँ पर सब्जेक्ट रहेगा वहाँ पर आपको जो बीच में रेड कलर का जो आता है चेक बॉक्स, उसको अपने हिसाब से सेट कर, करके और मेन सब्जेक्ट पे आप फोकस कर सकते हैं। इसलिए मैं इसे मैनुअल फोकस मोड को ऑफ करवा रहा हूँ। और आप जिस हिसाब से आपका बैलेंस है, जिस हिसाब से आप इसे समझते हैं, आप अगर कैंडिडेट कर रहे हैं तो आपके लिए ये सही है, और आप कैंडिडेट नहीं करते हैं, कंटिन्यू करते हैं तो आपके हिसाब से ये सही है, इसको ऑन करके रखो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके बाद चलते हैं अपना नेक्स्ट जो आता है लो लाइट एएफ। लो लाइट एएफ चाहे तो आप ऑफ रख सकते हैं, चाहे तो आप ऑन रख सकते हैं, ये आपके इन्वायरमेंट के हिसाब से है। लेकिन मेरा सजेशन है जब आप दिन में फ़ोटोग्राफी करें तो आप इसे ऑफ रखें, और जब रात में फ़ोटोग्राफी करें तो इसे ऑन रखें। तो ये आपके, ये आपको ध्यान रखना है, और ज़्यादा बेस्ट है कि आप इसे हमेशा ऑन रखें, टेंशन ख़त्म। इसके बाद आता है बिल्ट इन एएफ असिस्टेंट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इसे भी आप ऑन रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ऑफ भी रख सकते हैं, इसमें कोई ऐसा नहीं है। ये ऑटो फोकस में भी काम करता है और मैनुअल फोकस में भी काम करता है, तो इसे आप ऑन रखें तो ज़्यादा बेस्ट है। तो ये एट सेटिंग थी फोकस के अंदर, ऑटो फोकस के अंदर। तो इस तरह से आप फोकस सेटिंग करके और आप अपने फोटोग्राफी को क्रिएटिविटी बना सकते हैं। इसमें बहुत सारी जो चीज़ें हैं ये मैंने केवल कंटिन्यू फोटोग्राफी के हिसाब से बताई है। और अगर आप इसमें कैंडिडेट फोटोग्राफी करते हैं, स्पोर्ट फोटोग्राफी करते हैं, प्रोडक्ट फोटोग्राफी करते हैं, तो सब में थोड़ी अलग-अलग सेटिंग्स होती है, तो आप इनमें जाके और समझ के चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।